नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। जैसे कि कल जितने लोगों ने वीडियो देखा होगा, जितने लोगों ने लेवल्स के ऊपर काम किया होगा, काफ़ी अच्छा पैसा सबको मिला होगा, क्योंकि जो सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने दिए थे मार्केट उसी लेवल्स के हिसाब से ट्रेड हुआ और सबको काफ़ी अच्छा पैसा मिला। एनीवे डायरेक्टली चलते हैं हम लोग लेवल्स के ऊपर और कल कौन से लेवल पर ट्रेड करेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा। और मंडे से आप लोगों को जैसे ही आपको वर्ड फाइल में लेवल्स आपको लिख के मिलता था, सेम आपको मिल जाएगा, don't worry. और मैं आपसे सबको निवेदन करता हूं कि वीडियो को स्किप ना करें, शुरू से आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फटाफट चलते हैं Tata Motors के ऊपर। Tata Motors का लेवल देखेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर है। पहले Tata Motors आपको बताना चाहता हूँ। देखिए एक चीज़ यहाँ पर एक जब तक एक रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं करेगा तब तक हम लोग यहाँ पर एक लंबी एक लॉन्ग बाई के लिए हम लोग यहाँ पर प्लान नहीं कर सकते। क्या चीज़ है, नहीं, यहाँ पर एक जो स्विंग बना के मार्केट यहाँ पर ऊपर नीचे आने यहाँ पर ऊपर गया था, ठीक है। तो जब तक इसके ऊपर यानी कि 370 के ऊपर जब तक सॉरी 470 के ऊपर जब तक मार्केट क्लोज नहीं करेगा ये लेवल्स के ऊपर, तो मैं आपको बाई करने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि यहाँ से मैं भी हो सकता है मार्केट एक रेजिस्टेंस हिट करके नीचे जा सकता है, ठीक है। तो हम लोग लेवल्स के ऊपर चलते हैं, लेवल्स क्या कहते हैं और कौन से लेवल पर आपको ट्रेड करना चाहिए। सपोर्ट रहेगा 457.40 पैसा। अगर Tata Motors 457.40 पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप सेल कर सकते हो। टारगेट आपका रहेगा 452.55 पैसा और उसके नीचे भी चलता है 447.60 पैसा। याद रखिए 457.40 पैसा के नीचे आप लोग सेल कर सकते हो। इंट्राडे के लिए 452.55 पैसा और 447.60 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। रेजिस्टेंस क्या रहेगा? रेजिस्टेंस रहना चाहिए 463.10 पैसा। जैसे ही 463.10 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। टारगेट रहना होना चाहिए 468.80 पैसा और 473.95 पैसा। देखिए 463.10 पैसा के ऊपर जैसे ही सस्टेन करता है बाई कर सकते हो, टारगेट 468.80 पैसा। और जैसे ही 468 के ऊपर यानी कि 470 के ऊपर सस्टेन करेगा 473.95 पैसा और उसके ऊपर भी 477, 480, ऐसे काफ़ी अच्छे टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। तो मैंने आपको क्लियरली बता दिया कि कहाँ तक ये जा सकता है और कौन से लेवल को सस्टेन करने से आप लोग थोड़ा बहुत डिलीवरी में भी इसको ट्रेड उठा के रख सकते हो, 2-3 दिन के लिए स्विंग ट्रेड लेके रख सकते हो। बट जब तक ये 470 के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा होल्ड करना थोड़ा बाइंग साइड में आपको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा DLF। DLF के ऊपर भी कुछ लेवल्स देखेंगे और सेम चीज़ यहाँ पर आपको DLF को बताना चाहता हूँ। हाँ, भले ही इसने हमारे रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन किया है बट कैंडल काफ़ी ख़राब बना है, तो यहाँ पे डिपेंड करता है अगर लो यानी कि जो हमारा रेजिस्टेंस था अभी सपोर्ट बन चुका है, अगर ये सपोर्ट के नीचे नहीं जाएगा तो हम लोग यहाँ पर थोड़ा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले दिन में थोड़ा ऊपर जाए। तो चलते हैं लेवल्स के ऊपर, और मैंने क्या लेवल्स दिया था क्या नहीं दिया था वो डिस्कस करने की टाइम नहीं है ये। अगर आप चाहते हो तो प्रीवियस डे का कोई वीडियो उठा के देखिए, कल का वीडियो देखिए, मैंने कहाँ तक लेवल बताया था। I think 70 के ऊपर भी लेवल बताए थे, 80 के ऊपर भी लेवल बताए थे, तो 79 80 के ऊपर भी लेवल बताया था, तो वहाँ तक मार्केट जाके नीचे आ गया। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि हर रोज़ वीडियो देखिए, मैं आप लोग के लिए इंट्राडे में हर रोज़ वीडियो देता हूँ। बीच में शायद 1-2 हफ्ते मैंने आपको नहीं दिया, कुछ मेडिकल इशू था इसलिए मैं आपको वीडियोस नहीं दे पाया, बट हाँ हर रोज़ मैं आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करता हूँ सो that आप लोग हर दिन वीडियो देख के मार्केट में ट्रेड कर सको। तो चलते हैं DLF के ऊपर। DLF का कौन सा स्टॉक लेवल देखेंगे, सपोर्ट पहले देखेंगे। 373 का सपोर्ट है, 373 के नीचे जैसे ही DLF sustain करता है आप लोग उसको सेल कर सकते हो। टारगेट होना चाहिए 370 रुपीज़ 40 पैसा, 366.30 पैसा। याद रखिए 373 का सपोर्ट है, 373 के नीचे आप लोग सेल कर सकते हो 370 रुपीज़ 40 पैसा और 366.30 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट है। 373 आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है, मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि इससे पहले का जो रेजिस्टेंस हम लोग प्लान कर रहे थे अराउंड 72 73 का था, तो 373 के नीचे जैसे ही सस्टेन करेगा तो यहाँ पे थोड़ा वीकनेस बढ़ जाएगा, तो आने वाले दिनों में थोड़ा नीचे आ सकता है। 378.10 पैसा आपका रेजिस्टेंस में काम करेगा। जैसे ही 378.10 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है 383.20 पैसा, 387.90 पैसा। याद रखिए अगर DLF 378.10 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। टारगेट 383.20 पैसा, 387.90 पैसा, यहाँ तक आपको जा सकता है। गाइस अगर उसके साथ साथ किसी को अगर पेड सर्विस में ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है, आप लोग चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी अच्छा ऑफर चल रहा है, जैसे कि आप लोग के डिमांड के हिसाब से काफ़ी सारे लोग ने डिमांड किया कि सर मंथली चार्जेस इतना कम होना चाहिए, ये होना चाहिए, इतने सारे कॉल्स ट्रेड होना चाहिए, तो मैंने उसी अकॉर्डिंगली मैं आप लोग को कुछ ऑफर दिया हूँ। अगर जितने लोग टेलीग्राम चैनल में जुड़े हैं वो लोग देख के ज्वाइन कर सकते हैं। I think 2-3 जन ज्वाइन करना स्टार्ट कर दिए हैं, बट ये इनफ नहीं है मेरे ख्याल से, और थोड़ा ज़्यादा ज्वाइन करना चाहिए क्योंकि काफ़ी कम लोग ने ज्वाइन किया यहाँ पर। मुझे लगता है कि अगर आप लोग को जानना है तो टेलीग्राम चैनल में भी ज्वाइन कर सकते हो, फ्री टेलीग्राम, जहाँ पर मैं इंट्राडे में कुछ फ्री ट्रेड सजेस्ट करता हूँ। अगर आप लोग को एक प्रीमियम सर्विस ज्वाइन करना है तो वही व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए जो डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, आपको सारी डिटेल्स वहाँ पर मिल जाएंगी।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर भी थोड़ा बहुत लेवल हम लोग देखेंगे। और जैसे कि कल मैंने दिया हुआ था बट 300 के ऊपर इसने सस्टेन नहीं किया और जो हमने सपोर्ट बताए थे वो सपोर्ट के नीचे थोड़ा ओपन होके ऊपर आ गया। तो हम लोग चलते हैं, सपोर्ट कहाँ पर रहेगा, 295 का सपोर्ट है कल के लिए। 295 के नीचे अगर ये सस्टेन करता है तो सेल कर सकते हो। टारगेट होना चाहिए 291.50 पैसा, 287.80 पैसा। जी हाँ, याद रखिए अगर 295 के नीचे सस्टेन करेगा तब आप लोग को सेल करने की सजेशन मैं आपको दे सकता हूँ। 291.50 पैसा पहला टारगेट, 287.80 पैसा दूसरा टारगेट। और अगर आगे ज़रूरत पड़ता है तो हम लोग उसको तो नीचे के लिए नीचे 282.80 पैसा तक हम लोग उसको प्लान कर सकते हैं। बट इनिशियली जो टारगेट था मैंने आपको क्लियरली बता दिया। अभी रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, रेजिस्टेंस होना चाहिए 297.15 पैसा। याद रखिए रेजिस्टेंस में थोड़ा आपको मतलब कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए आपको वीडियो को सही से देखिएगा। 297.15 पैसा का रेजिस्टेंस है, टारगेट छोटा है बट काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस है। जैसे ही 297.15 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है, आज का डे हाई आपको हिट करेगा पहले 299.30 पैसा। और जैसे ही 299.30 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है 391 के 90 के आसपास और एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो 299 से 301 के बीच में कहीं ना कहीं ये एक रेजिस्टेंस हिट कर सकता है, रेजिस्टेंस बना सकता है। और जैसे ही 301 पकड़ के चलिए 30090 पैसा के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करेगा दोबारा बाई नहीं करना है। अगर 30090 पैसा के ऊपर सस्टेन करेगा, जैसे ही मैंने 303 307 के आसपास मैंने काफ़ी अच्छे टारगेट बताए थे, तो ये टारगेट दोबारा वहाँ पर अचीव कर सकते हैं। ध्यान से याद रखिएगा, 299.30 पैसा से लेकर 30090 पैसा के बीच में कहीं ना कहीं इसका एक टारगेट बनेगा। अगर 30090 पैसा के ऊपर सस्टेन करेगा तब आगे आपको बाई करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Ashok Leyland. Ashok Leyland के ऊपर भी कुछ लेवल्स हमने डिस्कस किए थे कि यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस हम लोग फेस कर रहे हैं काफ़ी दिनों से 50 और 51 के आसपास। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर याद रखिएगा, अगर Ashok Leyland उसके ऊपर सस्टेन करता है तो काफ़ी अच्छा टारगेट आपको आगे चल के देखने को मिल सकता है। तो चलिए हम लोग फटाफट देखते हैं कल के लिए। और जैसे कि हमने जो लेवल्स प्लान अभी कर रहे हैं, Ashok Leyland का सपोर्ट रहेगा 147। याद रखिए जैसे ही 147 के नीचे ये सस्टेन करेगा आप लोग उसको सेल कर सकते हो 147.30 के नीचे। 145 145.75 पैसा पहला टारगेट, 144 दूसरा टारगेट आपका होना चाहिए।
क्योंकि रेजिस्टेंस जब तक कि रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तब तक मैं आपको बाइंग सजेशन नहीं दे सकता। बट हाँ, जब तक रेजिस्टेंस के नीचे है आप लोग सेल करके पैसा कमा सकते हो। अगर सपोर्ट के आसपास चला जाता है सपोर्ट से बाई करके रेजिस्टेंस तक अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। 147.30 पैसा के नीचे सस्टेन करते ही आप सेल करना चाहिए स्टॉप लॉस वगैरह लगा के। 145.75 पैसा और 144, ये दो टारगेट आपको पहले मिलेगा। रेजिस्टेंस रहेगा 149, जैसे ही 149 के ऊपर सस्टेन करेगा टारगेट आपका होना चाहिए 150 रुपीज़ 85 पैसा। 150 रुपीज़ 85 पैसे के ऊपर 151.85 पैसा और 151.85 पैसे के ऊपर 153 तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। आगे चल के ये टारगेट आपको ज़रूर मिलेगा, बट आपको वेट करना है। 149 के ऊपर जैसे ही सस्टेन करता है इंट्राडे के अंदर बाई कर सकते हो 150 रुपीज़ 85 पैसा, 151.85 पैसा और 153, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं आपको दे रहा हूँ क्लियरली आप लोग नोट करके रखिए, ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और उसके साथ साथ अगर किसी को भी अगर Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक है, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ अगर किसी को भी पेड सर्विस में ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके मुझे पेड सर्विस के बारे में जानकारी ले सकते हो। काफ़ी ऑफर भी चल रहा है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट और फाइनल स्टॉक देखते हैं, State Bank of India. State Bank of India पर आप लोगों ने देखा होगा, मैंने आपको जो लेवल्स बताया था वो सेम लेवल्स के ऊपर काफ़ी अच्छा ट्रेड हुआ आपको यहाँ पर। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर हमने I think 530 के आसपास का टारगेट भी प्लान किया था। कल शायद हमने 526 और 30 के आसपास टारगेट हम लोगों ने प्लान किया था। एनीवे हम लोग डायरेक्टली चलते हैं कल कौन से लेवल पर ट्रेड हो सकता है। 518.50 पैसा आपका सपोर्ट का काम करेगा। 518.50 पैसे के नीचे अगर ये सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। 518.50 पैसा के नीचे सेल कर सकते हो। टारगेट होना चाहिए 514.25 पैसा, 510 यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। याद रखिए 518.50 पैसा के नीचे सेल कर सकते हो, 514.25 पैसा, 510 यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस होना चाहिए 523.40 पैसा। जैसे ही 523.40 पैसा के ऊपर सस्टेन करेगा बाई कर सकते हो 528.30 पैसा, 533.85 पैसा। माना कि यहाँ पर आपको कैंडल काफ़ी ख़राब बना है तो हो सकता है कि नीचे के लिए थोड़ा बहुत आ सकता है, बट जब तक कि सपोर्ट के नीचे सस्टेन नहीं करेगा तब तक आप लोग को सेल करने की ज़रूरत नहीं है। 518.50 पैसा के नीचे ही सेल करना है, 523.40 पैसा के ऊपर बाई करना है। अगर कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस के आसपास जाके नीचे आने लगता है तब वहाँ से सेल कर सकते हो। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप लोग को लिए मेहनत करता हूँ। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो मेहनत करने का कुछ फ़ायदा नहीं है। तो आप सभी को निवेदन है अगर किसी को कोई सर्विस चाहिए, पेड सर्विस, फ्री सर्विस, आप लोग डिस्क्रिप्शन चेक करिए, सारी डिटेल्स वहाँ पर मिलेंगी। गाइस जो भी लेवल्स बताता हूँ सारे लेवल्स के ऊपर सही तरीके से काम करिए और पैसा कमाइए और खुश रहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।